जैसे जैसे चुनाव की तारीखें नजदीक आ रही हैं, यानी लोकसभा चुनाव 2024 नजदीक आ रहे हैं, Varun Gandhi के तेवर बदलते जा रहे हैं। Varun Gandhi की राजनीति बहुत दिलचस्प है। Varun Gandhi एक बड़ा चेहरा है, लगातार चर्चा में बने रहते हैं। Varun Gandhi क्या बीजेपी के साथ बने रहेंगे? Varun Gandhi को क्या बीजेपी टिकट देगी? क्या वो दोबारा पीलीभीत से बीजेपी के टिकट पर सांसदी का चुनाव लड़ेंगे? कुछ सवाल हैं जो अभी तक अनुत्तरित हैं। Varun Gandhi की तैयारियां ये बताती हैं कि वो अपने क्षेत्र में किस तरह से काम कर रहे हैं, लगातार लोगों से मिल रहे हैं। इससे एक बात तो स्पष्ट है कि Varun Gandhi ने मन बना लिया है चुनाव लड़ने का। अब बीजेपी टिकट देती है या वो अपने दम पर चुनाव लड़ते हैं, किसी अन्य दल के साथ चुनाव लड़ते हैं, ये देखने वाली बात होगी। जिन तेवरों की मैं बात कर रहा हूं वो अलग-अलग कार्यक्रमों में देखने को मिलते हैं। जनसंवाद कार्यक्रम में एक बार फिर से Varun Gandhi जमकर बरसते दिखाई दिए। आपको याद होगा हाल में उन्होंने कई कड़े बयान दिए। उन्होंने ये तक कहा था कि जिनकी जूते उठाने तक की औकात नहीं थी वो आज हमारे सामने बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं, जैसी कई बातें वो हाल के दिनों में कहते दिखाई दी हैं। अपनी सरकार के खिलाफ भी उन्होंने कई बार प्रश्न खड़े किए हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को कई चिट्ठियां लिखी। हालांकि ये सारी चिट्ठियां और ये सारे विरोध जो हैं वो अपने क्षेत्र की जनता से जुड़े हुए मुद्दों को लेकर रहते हैं। निश्चित तौर पर Varun Gandhi अपने वोटर्स के बीच में एक मैसेज भी दे रहे हैं कि वो उनके साथ खड़े हुए हैं और अपनी सरकार से ही प्रश्न पूछ रहे हैं। अब Varun Gandhi ने जो नए तेवर दिखाए वो आपको मैं बताता हूं। दरअसल 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी छोड़ने की अटकलों के बीच सांसद Varun Gandhi मंगलवार को दो दिन के दौरे पर अपने लोकसभा क्षेत्र पीलीभीत पहुंचे। इस दौरान उन्होंने अमरिया के गांव सुसवार, करगैना, जोशी कॉलोनी जैसे क्षेत्रों में जनसंवाद किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि नेताओं को अगले चुनाव के लिए नहीं, अगली पीढ़ी के लिए राजनीति करनी चाहिए। Varun Gandhi ने सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि भ्रष्टाचार देश को दीमक की तरह अंदर तक खाता जा रहा है। आलम यह है कि पोस्टमार्टम कराने के लिए भी रिश्वत देनी पड़ती है। ऐसा तब है जब देश की आज़ादी के लिए हमारे पुरखों ने कुर्बानियां दी। कोशिश थी कि देश में ऐसा सिस्टम लागू हो जिससे लोग स्वतंत्र होकर तरक्की कर सकें। Varun Gandhi ने अपने बयान में आगे कहा कि असल राजनीति वो है जो सेवा का माध्यम बने। राजनीति अगले चुनाव के लिए नहीं, अगली पीढ़ी के भविष्य के लिए होनी चाहिए। उन्होंने किसानों, नौजवानों, संविदा कर्मचारियों, महिलाओं और बच्चों के बेहतर भविष्य को लेकर चिंता जताई। अपने पिता संजय गांधी का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि देश हित के लिए उन्होंने मारुति कंपनी को भी देश के नाम कर दिया था। Varun Gandhi ने यह भी कहा कि उनकी राजनीति सच्चाई, ईमानदारी और देशभक्ति पर आधारित है। वो देश को खुशहाल और मजबूत बनाने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे। भाजपा सांसद ने यह भी कहा कि वो उन नेताओं की तरह नहीं है जो चुनाव के समय तो बड़े-बड़े वादे करते हैं और बाद में मुड़कर नहीं देखते, जबकि ऐसे नेता भी मौजूद हैं जिनकी कम, जिनकी कथनी और करनी में बहुत बड़ा फर्क है।
Varun Gandhi ने एक बार फिर से निजीकरण पर सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा कि वो इसके खिलाफ हैं। उन्होंने दावा करते हुए कहा कि निजीकरण के बाद लोगों को रोजगार नहीं मिलेगा। अगर हमारे नौजवानों को रोजगार नहीं मिलेगा तो वो क्या करेंगे। सांसद Varun Gandhi ने जनसभाओं के बाद लोगों की समस्याएं भी सुनी और संबंधित अधिकारियों को उनके निराकरण के निर्देश दिए। इससे पहले Varun Gandhi ने कहा था कि वो राजनीति में उन लोगों की आवाज बनने के लिए आए हैं जो अपनी आवाज नहीं उठा सकते। उन्होंने कहा था कि मैंने संकल्प लिया है कि मैं उन लोगों की आवाज बनूंगा जो लोग अपनी आवाज नहीं उठा पाते हैं। Varun Gandhi अपनी ही पार्टी के खिलाफ कई मौकों पर बोलते नजर आते हैं तो चर्चा में बने रहते हैं। वो कई बार ऐसे बयान देते हैं जिस वजह से एक तरफ विपक्ष को बीजेपी पर हमला करने का मौका मिल जाता है। हालांकि बीजेपी ने भी इस पर मौन साध रखा है। Varun Gandhi के किसी बयान पर बीजेपी के अन्य नेताओं के बयान नहीं आते हैं। ये बताता है कि Varun Gandhi के बयानों से अभी बीजेपी खुद को दूर रखना चाहती है और किसी तरह की परेशानी में उत्तर प्रदेश में नहीं पड़ना चाहती। परेशानी परेशानी इस लिहाज से कि मेनका गांधी, Varun Gandhi दोनों अपने अपने क्षेत्र के, खासतौर पर सुल्तानपुर, पीलीभीत और आसपास के क्षेत्रों में देखा जाए तो दोनों मां बेटे का एक अच्छा प्रभाव देखने को मिलता है। लंबे समय से यहां पर सांसद हैं, साथ ही साथ में क्षेत्र की जनता के बीच में अच्छी पैठ है। मेनका गांधी अब भी बीजेपी के साथ बनी हुई है, Varun Gandhi भी बीजेपी के साथ बने हुए हैं, लेकिन Varun Gandhi के तेवर कुछ अलग देखने को मिलते हैं। और मेनका गांधी जब बात करती हैं तो बड़ी सदी हुई अंदाज में वो स्पष्ट तौर पर कहती है कि मैं बीजेपी में थी, बीजेपी में ही बनी रहूंगी, टिकट मिलना है नहीं मिलना है, ये सारी चीजें पार्टी को देखनी है। अलबत्ता Varun Gandhi के तेवर क्यों अलग दिखाई पड़ते हैं या क्यों परेशानी का सबब दिखाई पड़ते हैं, वो ऐसे सवाल उठाते हैं जिनसे उनकी अपनी सरकार घिरती दिखाई देती है। उदाहरण के लिए भ्रष्टाचार का मुद्दा है। दो टेन्योर निकल चुके हैं प्रधानमंत्री मोदी के, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई जो है वो बीजेपी का सबसे बड़ा टारगेट दिखाई पड़ता है। इसको हर बार उठाया जाता है कि भ्रष्टाचार खत्म किया जा रहा है, कम किया जा रहा है। भ्रष्टाचार एक ऐसा मुद्दा है जिसको बहुत बड़े पैमाने पर उठाया जा रहा है। उदाहरण के लिए कर्नाटक का चुनाव आप देखें, पे सीएम 40% कमीशन, ये Congress का बहुत बड़ा मुद्दा है। Congress भ्रष्टाचार को बीजेपी के खिलाफ एक हथियार कर्नाटक में बना रही है। वहीं ये हथियार अभी तक विपक्ष के खिलाफ काफी चला है। अभी जो केंद्रीय जांच एजेंसियां उनके इस्तेमाल को लेकर विपक्ष लामबंद हो रहा है, क्योंकि ज्यादातर गैर बीजेपी शासित राज्यों में भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई करते हुए कई विरोधी दलों के खिलाफ या उनके नेताओं के खिलाफ कार्रवाई हुई है, जिससे विपक्ष को लामबंद होने का एक और मौका मिला। उदाहरण के लिए अरविंद केजरीवाल हैं, मनीष सिसोदिया का जेल जाना है। बहरहाल भ्रष्टाचार का मुद्दा जब Varun Gandhi ने उठाया है तो एक बार फिर चर्चा का विषय बन गया है। Varun Gandhi के इन बयानों से सवाल उठता रहा है कि क्या 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले वो बीजेपी का साथ छोड़ देंगे या बीजेपी की तरफ से उनको इस तरह का कोई इशारा मिला है कि शायद इस बार टिकट ना मिले। हालांकि ये भविष्य के गर्त में इसका जवाब है, फिर भी Varun Gandhi जिस अंदाज में बयान देते हैं, जैसे जनसंवाद कर रहे हैं, तो स्पष्ट है कि वो अपने क्षेत्र में अपनी ज़मीन को मजबूत कर रहे हैं। बीजेपी टिकट दे ना दे, वो पीलीभीत से चुनाव लड़ने के इच्छुक साफ तौर पर दिखाई दे रहे हैं। वो खुद भी कह चुके हैं कई सभाओं में कि वो एक बार फिर पीलीभीत की जनता के लिए लड़ते हुए दिखाई देंगे। वरुण के बयानों पर बीजेपी ने भी चुप्पी साध रखी है। उनकी मां मेनका ने जरूर Varun Gandhi का बचाव किया था। उन्होंने कहा था कि Varun Gandhi कोई अग्रेसिव नहीं है, उनकी तरफ से कोई विवादित बयान नहीं दिया गया, वो सिर्फ ट्विटर पर लिखते रहते हैं। खैर, इन सारी बातों के बीच में ये बात बहुत स्पष्ट है कि Varun Gandhi अपनी पार्टी को भी मैसेज दे रहे हैं, साथ ही साथ जनता के बीच में वो जाकर मैसेज दे रहे हैं। देखिए, चुनाव लड़ना आसान नहीं होता है। हाल के दिनों में कर्नाटक का चुनाव बड़ा दिलचस्प बना हुआ है। कर्नाटक में जगदीश शेट्टार का अचानक से Congress में जाना, वो भी टिकट नहीं मिलने की वजह से नाराज होकर, ये बीजेपी के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। कितना असर होगा ये तो तेरह तारीख को पता लगेगा जब चुनाव के नतीजे आएंगे। लेकिन ये बात सही है कि जब भी कोई बड़ा नेता पार्टी को छोड़कर जाता है तो ये पार्टी के लिए बड़ा झटका होता है। उत्तर प्रदेश की सियासत में और बीजेपी की राजनीति में भी Varun Gandhi कोई छोटा नाम नहीं है। एक समय पर वो पार्टी के महासचिव रह चुके हैं, बंगाल जैसे राज्य के प्रभारी रह चुके हैं, तो Varun Gandhi का कद जो है वो बीजेपी में काफी बड़ा था। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि वो एक फायर ब्रांड नेता हैं, लोकप्रिय भी रहे हैं, युवा चेहरा रहे हैं, लेकिन उनको वो तवज्जो फिलहाल नहीं मिलती दिखाई दे रही है जिसकी उनको अपेक्षा रही है। खासतौर पर 2014 के बाद से Varun Gandhi लगातार हाशिए पर रहे हैं। अब तो उनकी मां मेनका गांधी भी आ, मंत्रिमंडल में नहीं है, जो पिछली बार मंत्रिमंडल में थी, पिछले टेन्योर में प्रधानमंत्री मोदी के। कुल मिलाकर ये बात बहुत स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रही है कि मेनका गांधी, Varun Gandhi कहीं किनारे हैं। अब क्या इन दोनों को फिर से टिकट मिलता है बीजेपी की तरफ से, ये भी एक सवाल बना हुआ है। अगर टिकट नहीं मिलता है तो ये बीजेपी के लिए परेशानी का सबब हो सकता है। फिर भी इंतजार करना होगा। Varun Gandhi ने अभी अपने पत्ते नहीं खोले हैं, हालांकि वो इशारों इशारों में अपने बयानों के जरिए कई बार अपनी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को मैसेज दे चुके हैं, अपनी नाराजगी जता चुके हैं। अब उनकी नाराजगी को किस तरह से लिया जाता है, क्या उनके प्रभाव को माना जाता है, क्या सुल्तानपुर, पीलीभीत ऐसी सीटों को लेकर बीजेपी सतर्कता बरतेगी, ये सारी बातें जो हैं इन पर सभी की निगाह बनी हुई है, इनके जवाब सभी तलाश रहे हैं। सबके बीच में एक बार फिर भ्रष्टाचार का मुद्दा Varun Gandhi ने उठाया है और उनके इस भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाना एक बार फिर विपक्ष को बड़ा मुद्दा देता है।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले। एक Amar Ujala कर चले।